जय माता दी। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों, हमारे त्यौहार शुरू हो गए हैं और इन्हें मनाने का जो हमारा जोश है वो भी दो गुना है। चाहे कितना भी काम करना हो, हम थकान बिल्कुल भी नहीं मानते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से अपने त्योहारों को सेलिब्रेट करने में हम जुट जाते हैं और बिल्कुल ऐसा होना भी चाहिए। तो आज की इस वीडियो की शुरुआत मैंने अर्ली मॉर्निंग करी है। बहुत जल्दी सुबह मैं उठ गई थी क्योंकि आज ही मैंने माता रानी की चौकी लगाई और आज ही माता रानी को स्थापित भी करना था। दरअसल कुछ दिक्कत हो गई थी, हस्बैंड की तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई थी, इस वजह से मैं एक दिन पहले दरबार नहीं सजा पाई और सेम डे भी मैंने बहुत ही नॉर्मल सा मैं कर पाई। तो इसीलिए फिर मैंने आज के दिन ही मॉर्निंग में सुबह चार बजे उठकर सारा साफ़ करके मंदिर को साफ़ किया है पूरा अच्छे से और माता रानी की चौकी भी सजाई है। मंदिर के पास ही इस बार मैंने माता माता रानी का दरबार सजाया है। तो माता रानी को स्नान करा दिया है, वस्त्र धारण करा दिए हैं, आभूषण धारण करा दिए हैं। और आपको पता है ये सारा सामान जो भी Navratri में लगता है माता रानी के वस्त्र या जो भी और हम पूजा के लिए यूज़ करते हैं ना, सब कुछ रात को नौ दस बजे तक मैं सारा सामान लेकर आई हूँ। लेकिन फिर भी मेरा भाव यही है कि कोई गलती ना हो, सारी चीज़ें हों और ज़्यादा बड़े में ना करके जितना हम कर सकते हैं पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ हम उतना ही कर पाएँ। लेकिन उसमें पूरे विश्वास और श्रद्धा ज़रूर होनी चाहिए और कुछ गलत ना हो, बस इतना हमें ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैंने माता रानी को स्नान करा के वस्त्र भी पहना दिए हैं, जौ को रेत में भी मिला दिया है और माता रानी को मैंने यहाँ पर बिठा दिया है। तो इसी चौकी पर मैं यहाँ पर जोत भी, अखंड जोत जो मैं जलाती हूँ वो भी यहीं पर जला दूँगी। और बाकी जो मेरे देवी देवता हैं, भगवान जी हैं, वो सब मैंने मंदिर में ही बिठा बिठाए हुए हैं, अलग से दरबार नहीं सजाया है। तो देखिए माता रानी कितनी सुंदर लग रही हैं और जोत भी मेरी तैयार हो गई है। अब जहाँ पर मुझे जोत रखनी है उस प्लेट में मैं स्वास्तिक निकाल दूँगी और वहाँ पर अपनी जोत मैं रख दूँगी। अपना कलश भी जो भी मुझे स्थापित करना है वो भी मैंने यहाँ पर रख दिया है और उसमें जो भी हम पांच चीज़ें या सात चीज़ें डालते हैं वो मैंने इसमें डाल दी हैं। और सारी चीज़ें डिटेल में आपके साथ में शेयर नहीं कर पाई क्योंकि रिकॉर्ड भी उस तरीके से नहीं हो पाई हैं, लेकिन जैसे भी हुई मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। तो मैं इसमें कलावा बांध दूंगी, अपना जो नारियल है चुनरी लपेट के उसको भी रख दिया है और कलश में स्वास्तिक बना दिया है मैंने यहाँ पर। तो अब माता रानी की पूजा की बिल्कुल हमारी तैयारी हो गई है। जल्दी इसलिए मैंने सब कुछ किया क्योंकि बच्चों ने भी व्रत रखा था और उन्हें पूजा करके स्कूल जाना था। तो अर्ली मॉर्निंग सुबह चार बजे उठकर सारी साफ़ सफाई करी है, जिससे कि बच्चों के टाइम तक, स्कूल जाने के टाइम तक सारी चीज़ें हो जाएं और वो भी आराम से पूजा कर सकें। तो जो अखंड ज्योत प्रज्वलित हो गई है और साथ ही साथ हमारी पूजा भी शुरू हो गई है।
बच्चों के लिए मैंने खाने में बना दिया है, जो भी व्रत में खाया जाता है वो सारी चीज़ें मैंने उनके लिए बना दी है। उनका टिफ़िन वगैरह पैक करने के बाद, सब कुछ करने के बाद ही मैं यहाँ पर पूजा कर रही हूँ। तो यहाँ पर मेरी अब हम हमारी ना पूजा भी हो गई है और क्लीनिंग जो हमारी डीप क्लीनिंग है दोस्तों वो भी चल रही है। पूरा फ्लोर जो है घर का वो धोया है, किचन की वॉशिंग चल रही है, धो रहे हैं। तो पूरा डिटर्जेंट से साफ़ किया है। यहाँ पर डिटर्जेंट डाल के, सरफ डाल के ब्रश से घिसा है, फिर उसके बाद पानी डालकर इसको वाइपर से कर रहे हैं, लास्ट में फिर पोछा भी लगाया है। तो सारी चीज़ें करी हैं। तो हम, मैं ये आपसे बस इतना कहना चाह रही हूँ कि कोई भी चीज़ ना हमारे काम को ना करने का रीज़न नहीं हो सकती है। बस वो काम करने का हमारे अंदर ना जोश होना चाहिए, वो इच्छा होनी चाहिए, प्रबल इच्छा जिसे बोलते हैं। तो हम किसी भी कंडीशन में वो काम कर सकते हैं। तो पूरा मैं आज व्रत भी है और देखिए सारा काम भी कर रही हूँ और खाना भी डबल डबल बना है, व्रत वाला भी और बिना व्रत वाला भी, यानी कि पूरा दिन किचन में भी गया है। तो ये देख लीजिए, बर्तन तो मैंने धो दिए हैं काफ़ी सारे और साबूदाना भिगो दिया है। बहुत टेस्टी आपके साथ ना रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि पकौड़ी बना रहे हैं हम व्रत की। तो यहाँ पे साबूदाना भिगो दिया है, आलू छील लिए हैं और इसमें ना अब मैं हरी मिर्च काट के डाल दूँगी। आप चाहे पीस के डाल लीजिए, लेकिन मैं यहाँ पे काट के ही डाल रही हूँ क्योंकि अभी मुझे साढ़े आठ आठ का टाइम हो गया था रात में और अभी तक कुछ भी व्रत का या फिर बिना व्रत वालों का भी कुछ भी खाना नहीं बना था। तो बस अब मैं फटाफट खाना बना रही हूँ। हरी मिर्च यहाँ पर काट दी है। हरी मिर्च जो भी आप पेस्ट बना के रख लेना चाहें वैसे, नॉर्मल लेना चाहें वैसे, जैसे आप चाहें। और कुट्टू का आटा मैंने इसमें डाल दिया है। फिर अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे, अपना व्रत वाला सेंधा नमक यहाँ पे मैंने डाल लिया है। और जो हमारा साबूदाना भिगोया हुआ था ना, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। और ध्यान बस इतना रखना आप कि इसमें पानी मत डालिएगा, क्योंकि ये नमक अपने आप पानी रिलीज़ करता है और जो हम इसमें साबूदाना डाल रहे हैं उसमें भी थोड़ा बहुत पानी होता है। तो पानी की ज़रूरत मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पड़ी। अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ड्राई है तो बिल्कुल थोड़ा सा पानी उसमें आप डाल सकते हैं। और इसको थोड़ा सा ना मुट्ठियों से दबा दबा कर आपको पकौड़ियाँ इनकी बनानी है, शेप बनानी है, जो भी शेप आप चाहें। तो मैंने इनको ऐसे दबा दबा कर इनकी पकौड़ियाँ बनाई हैं, इनको शेप बनाकर घी में डाल दिया है, कढ़ाई में घी चढ़ा दिया था। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो पकौड़ियाँ हैं वो बन रही हैं सारी, मैं एक एक करके इसमें डाल रही हूँ। बस थोड़ा सा प्रेस करना पड़ेगा, अगर आपने पानी डाल दिया ना तो लास्ट में जाके बहुत ज़्यादा ये ढीला हो जाता है और बहुत ख़राब फिर लगने लगता है, टेस्ट वो वाला नहीं आएगा, क्रंची वाला। तो यहाँ पर सारी पकौड़ियाँ डाल देंगे, फ्राई कर लेंगे और आप खा के बताइएगा कि ये आपको ना रेसिपी कैसी लगी।
व्रत में ये रेसिपी ज़रूर शेयर की, ट्राई कीजिएगा आप। तो देखिए इनको क्रिस्पी सा हम बिल्कुल डार्क ब्राउन फ्राई कर लेंगे और अब उतार लीजिए। देखने में ही लग रही है ना टेस्टी, खाने में और भी ज़्यादा कुरकुरी थी। और मैंने तो बहुत लेट खाया था, तब भी जाके ना ये कुरकुरी थी, क्रंची काफ़ी थी, बहुत अच्छी लग रही थी। तो यहाँ पर मैंने एक बार तल के निकाल लिया है, माता रानी को, कान्हा जी को भोग लगा दिया है और बच्चों को भी दे दिया है, बच्चे खा रहे हैं। और जो व्रत नहीं किया है ना ना जिन्होंने उनके लिए खिचड़ी बनाई थी वो भी उनको दे दी है। ये देखिए कितनी टेस्टी ये बनी है, बहुत ज़्यादा बढ़िया बनी है। ये रेसिपी ना आप मेरे कहने से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। और कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। व्रत में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो खाना बना दिया है, सबको दे दिया है, सब लोग खा रहे हैं। और जो बर्तन धो दिए थे मैंने उनको, उनका पानी भी निकल गया। अब उनको मैं उनकी जगह पर वापस रख दूँगी, क्योंकि सिंक आप देख रहे हो ओवरलोडेड हो चुकी है, उसको भी खाली करना है। तो अभी मैंने जो बर्तन मेरे धुल गए ना उनको मैं रख रही हूँ उनकी जगह पर वापस, सूखे हुए बर्तनों को। और एक एक करके सारे बर्तन मैं रख दूँगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये रेसिपी आपने ट्राई करी, इसका टेस्ट आपको कैसा लगा, कैसी लगी, ये भी ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर सारे बर्तन मैंने रख दिए हैं, ग्लास वगैरह जो भी आ, कुकर के ढक्कन वगैरह जो थे सबको मैंने उनकी जगह पर रख दिया है। अब बारी आ रही है कि जो बर्तन सिंक में भरे पड़े हैं उनको दोबारा से वॉश करने की। तो मैंने नौ बजे तक ये सारा काम ख़त्म किया, नौ सवा नौ हो गए थे। उसके बाद मैं नहाई, नहाने के बाद फिर मैंने खाना खाया था। आ, तो थोड़ा टाइम लग गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने <laughs> सारा ये बर्तन धो दिए हैं। अब एक एक करके इन सबको हम धो कर रख देंगे और हमारा काम हो जाएगा ख़त्म। तो कुल मिलाकर कहना मेरा ये है, आपके साथ वीडियो शेयर करने का मकसद भी यही है कि कोई भी चीज़ ना हमें अपने काम को करने से नहीं रोक सकती है। बस ज़रूरत है हमारे अंदर उस इच्छा शक्ति की कि जो काम करने के लिए हमें प्रेरित करे और काम करने के लिए हमें आगे बढ़ाए, वो जोश हमारे अंदर पैदा करे। अगर हमारे अंदर इच्छा ही नहीं है किसी काम को करने की, तो चाहे कंडीशन सारी आपके अकॉर्डिंग है, लेकिन फिर भी आप उस काम को नहीं कर पाएंगे। अगर आपके अंदर इच्छा है तो विपरीत परिस्थितियों में भी आप अपने काम को कर लेंगे, चाहे कभी तक भी कैसे भी करना हो। तो कुल मिलाकर वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।